मुझसे किसी ने रिसेंटली पूछा था इस कंपनी और वेबसाइट के बारे में रिसर्च करके बताओ कि क्या ये कंपनी सही है या नहीं, और अगर सही है तो कब बनी थी, कब एक्सपायर होगी, कौन इसका फाउंडर है, कहाँ पर ये कंपनी बेस्ड है, सब कुछ जानना है। पर सवाल ये उठा है कि बताएंगे कैसे? ओ इसी वीडियो में बताएंगे जी। जैसा मैं हमेशा कहती हूँ कि ज्ञान तो हमेशा बांटने से बढ़ता ही है, तो अगर आप उन लोगों में से हो जो अपने आप को हर दिन स्मार्ट होते हुए देखना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए। नमस्ते मित्रों, welcome और welcome back to your channel Techcoachtanuja. बिना आपका फालतू वेला टाइम बर्बाद किए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। मैं तो दोनों हाथ नहीं उठा सकती, पर आप दोनों हाथ उठाओ और शुरू हो जाओ। सर्च इंजन पर टाइप करना है M C A dot G O V dot in. Website का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है। उसके बाद खुलेगी ये वेबसाइट, फिर क्लिक करना है एम सी वी सर्विसेज पे। इसके नीचे आपको मिलेगा एफ डी सर्विसेज और इसी के अंदर नीचे आपको मिलेगा check company slash L L P name. इस पर क्लिक करने के बाद आपको डालना है कैप्चा, यानी fifteen plus ninety six total कितने होते हैं वो डाल के सबमिट पर क्लिक कर देना। अब यहाँ पर उस कंपनी का नाम टाइप करना है जिस कंपनी के बारे में आप रिसर्च करना चाहते हो। तो मुझे दिमाग में ऐसा कोई नाम है नहीं, तो मैं कुछ भी इमेजिनरी नाम यहाँ पे डाल देती हूँ। इस नाम से तो कोई कंपनी मिली नहीं, कुछ और डाल के देखते हैं। तो शिवात्री लिखा मैंने, इस नाम से बहुत सारी कंपनीज़ के नाम आ रहे हैं जिनके सी I N number भी लिखे हुए हैं और इस नाम से कितनी कंपनीज़ अवेलेबल है वो भी यहाँ पर लिखा हुआ है। ये नाम अवेलेबल है या नहीं, सब कुछ यहाँ पर मेंशन है। ये था बेसिक चीज़ें जानने के लिए। अब थोड़ा सा इसी के और एडवांस लेवल पे जाते हैं। नेक्स्ट जाना है हमें who is dot com पे। ये वेबसाइट खुलेगी। उसके बाद यहाँ पर आपको डालना है डोमेन नेम, यानी जिस कंपनी के बारे में आप रिसर्च कर रहे हो उसका यू आर एल या डोमेन नेम। तो यहाँ पे मैं डोमेन नेम डाल देती हूँ किसी भी रैंडम कंपनी का। अब आप यहाँ पे देखो इस डोमेन नेम से ये कंपनी अवेलेबल है और इसकी डिटेल भी लिखी हुई है कि ये कब रजिस्टर हुआ था और कब एक्सपायर होगा, ये कौन से server पर बनी है, इसके रजिस्ट्रांट कॉन्टैक्ट डिटेल्स भी आपको यहाँ पर नीचे आप स्क्रॉल करोगे तो मिलेगी। सब कुछ, ऑलमोस्ट सब कुछ काफ़ी हद तक यहाँ पे आपको डेटा मिल जाता है। थोड़ा और एडवांस चले, सर्च इंजन पे टाइप करना है Hosting Checker, ये वेबसाइट खुलेगी। सबसे पहले लिंक पर ही क्लिक करना है, इधर डालना है डोमेन नेम और क्लिक करना है सर्च पर। इस वेबसाइट का ip address, इसका server कौन सा है, कौन से वेब server पर है, तो ऑलमोस्ट ये डेटा आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो इस तरीके से आप किसी भी कंपनी के बारे में, किसी भी वेबसाइट के बारे में रिसर्च कर सकते हो।
आशा करती हूँ कि ये वीडियो में आपको ज़्यादा नहीं तो थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ तो समझ में आ ही गया होगा। और अगर आपको लगा है कि इस वीडियो ने आपको बहुत ज़्यादा तो नहीं पर एक परसेंट भी स्मार्ट बनाया है तो एक लाइक तो बनता है। और अगर आपके लिए थी ये वीडियो बिल्कुल ही बकवास तो डिसलाइक करके चले जाओ, ये फर्क पड़ता है तो लाइक तो वैसे भी नहीं दिखने वाला। What's your P O V? Let me know in the comment section. और कोई सवाल हो, जवाब हो, सजेशन हो, जो भी हो कमेंट सेक्शन में भर दो। And I'll see you soon with my next video. Till then, take care, bye bye, namaste.